हलो दोस्तों मैं दिपक कुमार आप सभी को फिर से स्वागत करता हूं मेरे इस यूट्यूब चैनल हाउ टो नो में आप अपने कम्प्यूटर के स्पीड को कैसे बढ़ाएं जानने के लिए अंध तक देखते रहें मेरा ये वीडियो लेकिन उससे पहले आपने अगर मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो के नीचे इस रेट कलर के बटन को क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए पहले दोस्तों हम जानते हैं कि हमारा computer slow down क्यूं होता है इसके बहुत सारे कारण है जैसे कि आपका computer अगर virus, spyware और malware affected है तो आपका computer इसी वज़े से slow हो जाता है इसके और कुछ वज़े हैं जैसे कि आपने अगर बहुत सारे program install कर रहे हैं अपने computer पर ये आपके computer को slow कर लेता है आप एक साथ कितने application को run कर रहे हैं आपके computer में कितने temporary files हैं आपके c drive में कितना disk space है ये भी करता है कि आपका computer slow होगा या फिर fast होगा तो चलिए दोस्तों देखते हैं किस तरह आप अपने computer को speed up कर सकते हैं आप अपने computer पर my computer पर चाहिए अगर आप windows 10 यूज़ कर रहे हैं तो disk PC पर क्लिक कर लिजे और यहाँ पर आप c drive में right क्लिक करके properties में जाईए यहाँ पर आपको एक disk cleanup का option दिख रहा है वहाँ पर क्लिक कर लिजे अब आपको एक box दिख रहा है यहाँ पर जितने भी सारे option है उस box पर टिक कर लिजे और ok पर क्लिक कर लिजे और यहाँ से आप delete files पर क्लिक कर लिजे यह आपके computer में सारे juncs फाइल को delete कर देंगा अब वहाँ पर आपको एक tools का option दिख रहा होगा वहाँ पर क्लिक कर लिजे और एक optimize का option है इसे आप क्लिक कर लिजे और यहाँ से आप यहाँ पर optimize कर लिजे अपने c drive को जिससे कि आपका c drive में जो space है बो बढ़ जाएगा अब आप system properties पर क्लिक कर लिजे computer में और यहाँ पर एक जो search option है वहाँ पर type कीजिए advanced system settings यहाँ पर आप view advanced system settings पर क्लिक कर लिजे यहाँ पर आप setting पर क्लिक कर लिजे यहाँ adjust for best performance पर आप क्लिक कर लिजे और apply, ok कर लिजे अब उसी search box में type कीजिए power option और power option पर click कर लिजे यहाँ पर आप check कर लिजे high performance पर अब इसे close कर लिजे इसके बाद आप अपने desktop पर चले जाए और वहाँ पर आप अपने keyboard से press कीजिए window key and R जिसे की आपका run का option खुल जाएगा और वहाँ पर type कीजिए percentage, time, percentage और ok पर click कर लिजे यहाँ पर आप सारे files को select करके delete कर लिजे finally दोस्तों आप एक program को install कर लिजे जिसका नाम है CCleaner यह आपके internet files को delete करता है आपके computer को optimize करता है junks file हो या फिर unwanted shortcut हो इसे भी यह अटाता है इसके लिए आपको यहाँ पर box पर click करना है और analyze पर click करके यहाँ पर run cleaner पर enter करना है इसी तरह से आप अपने computer के speed को बढ़ा सकते है तो दोस्तों आज का यह video आप लोगों कैसा लगा प्लीज मुझे बताएए और मेरे चैनल को सबस्क्राइब के